Himachal प्रदेश की वादियों में चुनावी बयार तेजी से बहने लगी है। आरोप और प्रत्यारोपों का दौर लगातार जारी है। ताजा बयानबाजी परिवारवाद को लेकर हुई। BJP के ऊना से उम्मीदवार और प्रदेश अध्यक्ष सतपाल सिंह SATTI ने कांग्रेस को परिवारवाद को लेकर निशाने पर लिया और कहा कि पार्टी की तरफ से टिकट योग्यता के आधार पर दिया जाना चाहिए, न कि परिवार के आधार पर।
कांग्रेस में शुरू से ही परिवारवाद को बढ़ावा दिया जाता है, लेकिन अगर परिवारों से आया हुआ व्यक्ति भी कहीं काबिलियत रखता है और पार्टी में पहले से काम कर रहा है तो मुझे लगता है कि परिवार के कारण उसको रोकना जो अच्छा नहीं होगा। लेकिन सिर्फ परिवारवाद के कारण टिकट देना और आदमी की काबिलियत हो ना हो, ये बिल्कुल लोकतंत्र के लिए भी घातक है और उस पार्टी के लिए भी घातक होता है।
तो वहीं कांग्रेस के कुटलैहड़ा से उम्मीदवार और पूर्व विधानसभा अध्यक्ष रामनाथ शर्मा के बेटे विवेक शर्मा इसे लेकर SATTI पर पलटवार करते नजर आ रहे हैं। विवेक शर्मा ने इसे लेकर BJP के आला नेताओं पर चुटकी ली और कांग्रेस में दिए गए टिकटों पर सफाई भी दी।
बात की जाती है अगर परिवारवाद, मैं जो ये समझाता कि परिवारवाद को किसको बोलते हैं। आज ये बात जरूर है कि अगर जो कांग्रेस के कांग्रेस के जो लोग आज लीड कर रहे हैं देश को, उनके परिवार हैं। भाजपा के भाजपा के जो लोग आज लीड करने की कोशिश कर रहे हैं, उनके परिवार ही नहीं है तो परिवारवाद कहाँ से होगा। जब आज नरेंद्र MODI जी नरेंद्र MODI जी अपने परिवार छोड़कर बैठे हैं, जो अपने परिवार के साथ अपना जीवन नहीं तो, तो वो हिंदुस्तान के लोगों के ऊपर क्या राज करेंगे। अगर बात की जाए सीएम सीएम के बेटे की बात की जाए, वो युवा कांग्रेस के प्रदेश के अध्यक्ष है। अगर कौल सिंह जी की बेटी की बात की जाए, वो जिला परिषद जिला परिषद की वहां पे सदस्य तीन बार अलग अलग वार्ड से चुन के आई हैं। अगर अगर आप बात करें, मैं तो मैं पिछले तेईस साल से संगठन में काम कर रहा हूँ। आज मैं सेक्रेटरी हूँ प्रदेश कांग्रेस कमेटी में और एनएसयूआई से निकल के, युवा कांग्रेस से निकल के जो मैं आज यहाँ पर पहुंचा हूँ, तो मैं नहीं समझता हूँ कि इस तरह की जो बातें हैं परिवारवाद और ये चीजें जो हैं वो मैं इस बात से मैं सहमत नहीं हूँ।
Himachal प्रदेश 9 नवंबर को वोटिंग होनी है। यही वजह है कि Himachal की सियासी गलियारों में वार पलटवार और दावे वादे सुनने को मिल रहे हैं। ऊना से राकेश मली के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया।